नमस्कार, मैं ज्योति निषाद। अगर आपके ब्लॉग या वेबसाइट पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, एसईओ भी कर लिया और Google search console पर वेबसाइट भी ऐड कर दिया, फिर भी आपके आर्टिकल सर्च में नहीं आ रहे हैं, तो इस प्रॉब्लम का सलूशन आज मैं आपको बताने वाली हूँ। बेसिकली wordpress पर हम जिस भी प्लगइन का यूज़ करते हैं एसईओ के लिए, तो वो प्लगइन ऑटोमेटिक sitemap को जनरेट कर देता है। एसईओ के लिए दो प्लगइन को मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। फर्स्ट जो है Yoast SEO and second Rank Math. तो आज हम योस्ट एसईओ से sitemap निकालकर Google search console में हमें अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में आ जाना है। डैशबोर्ड में आने के बाद हमें योस्ट एसईओ यहाँ पर क्लिक करना है। नीचे जाते हैं एंड यहाँ पर योस्ट एसईओ का सिंबल है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद जनरल पर क्लिक करूँगी एंड यहाँ से इसको जूम करूँगी। जूम करते हुए फीचर्स पर क्लिक कर देना है एंड नीचे स्क्रॉल कीजिए एंड यहाँ पर sitemap एक्सएमएल आपको दिखेगा। यहाँ क्वेश्चन मार्क पे आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ लिंक दिख रही है सी एक्सएमएल, यहाँ पर क्लिक करना है एंड ये हमारा sitemap रेडी है। इस पेज को हमको कॉपी करना है, इस लिंक को कॉपी कर लेते हैं, इस पेज के लिंक को। अब हम दूसरे टैब में जाएंगे और वहाँ पर Google search console टाइप कर देंगे। हम उसे ब्राउज़र में भी कर सकते हैं, फ़िलहाल मैं गूगल का क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर Google search console पर जाना है एंड स्टार्ट now पर क्लिक कर देना है। ऊपर थ्री लाइंस पे क्लिक कीजिए एंड यहाँ पर sitemap एंड यहाँ पर हमने जो लिंक कॉपी किया था यहाँ पर पेस्ट कर देना है। एंड ऊपर आप देख सकते हैं हमारे चैनल, हमारे वेबसाइट का यूआरएल पहले से दिया हुआ है, तो हम Nari Shakti Media ये डिलीट करके बाकी का रहने देंगे और पब्लिश कर देंगे। Sitemap submitted successfully, got it पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से थोड़ा सा घुमाते हुए हम देखेंगे स्टेटस। आप देख सकते हैं सक्सेस, ग्रीन कलर में सक्सेस है, यानी कि हमारा sitemap सक्सेसफुली यहाँ पर अपलोड हो चुका है।